मनीश कस्यप के मामले में आज सुप्रीम कोट में सुनवाई होनी थी ये तै होना था कि मनीश कस्यप के उपर जो एने से लगा है वो एने से लगा ही रहेगा या एने से हटेगा लेकिन आपको ये जान के हैरानी होगी कि आइटम नमबर टू पे दिन के ग्यारह बजे इस बात पर बहस होनी थी मनीश कस्यप के वकिल सिधार्थ दवे और उनके खिलाफ में खड़े कपिल सिब्बल दोनों लोगों को अपना पक्ष रखना था पर अपसोस की दोनों लोग समय से आही नहीं सके मनीश कस्यप के वकिल सिधार्थ दवे किसी और केस में इंगेज रहे और मनीश कस्यप के खिलाफ में खड़े कपिल सिब्बल वो किसी दूसरे मामले में इंगेज रहे इस वज़ा से सुप्रीम कोट के माननी अन्याय अधीस ने तारीख बढ़ा दी और तारीख बढ़ाते हुए सो मुआर को कहा कि सो मुआर को अब इस बात पे पहस होगी लेकिन जहां तक से मेरी जानकारी है जहां तक से मेरे अपने sources है उसके हिसाब से मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ कि मनीश कस्यप के उपर लगाएने से हट जाएगा क्योंकि जिस तरह से पिछली तारीख पर जो जज़ थे उन्होंने सक्त लैजे में पूछा था कि मनीश कस्यप के उपर ये एने से लगा कि किस तरह की दुस्मनी निकाली जा रही थी जज के इसी टिपड़ी से इस बात का अंदाजा लगाया जा रहा था कि मनीश कस्यप के उपर लगा एने से हट जाएगा लोग इस बात का बेसबरी से इंतजार भी कर रहे थे, पर दोनों वकील में से कोई भी वकील आ नहीं पाई इस मामले में, और जब आ नहीं पाई तो इस मामले में सुनवाई नहीं हो पाई, लेकिन इसी बीच सबसे महत्वपूर जानकारी जो है, वो ये है कि तमिल्नाडू स सरकार मनीश कस्यप के खिलाप पूरी तरह से हाथ धोके पड़ी है क्योंकि तमिलाडू सरकार ने अपने हलफ नामे में कहा है कि ना तो हम प्राथमिकी रद करेंगे और ना ही मनीश कस्यप के ऊपर लगा एने से उसने तमिलाडू सरकार में अपने हलफ नामे में और लिखा ह क्योंकि मनीश कस्यप ने तमिलाडू में प्रवासियों को पीट पीट कर माल डालने का दावा करते हुए वीडियो में छेड़ छाड़ की और उन्हें प्रिष्ट भूमी क्लिप के रूप में इस्तेमाल किया मतलब आप समझे कि तमिलाडू सरकार सीधे कहती है कि मनीश कस्यप ने इतना जगन अपराद किया है कि मनीश कस्यप के ऊपर जितने भाई आर दर्ज है हम उसको रद नहीं करेंगे और नहीं मनीश कस्यप के ऊपर लगा एने से हटाएंगे फिर भी इस बात की उमीद ज्यादा है कि जब भी अगली तारीक यानी मंडे को जब इस मामले में सुनवाई होगी तो मनीश कस्यप के उपर लगाएने से हट जाएगा हलाएकि इस बार आत्मान सकते हैं कि मनीश कस्यप का भाग्य सही नहीं था मनीश कस्यप अभी खराब समय से खराब दोर से गुजर रहे हैं जिस वज़ा से अब मनीश कस्यप के वकिल सिधार्थ दवे ही नहीं आ पाए मनीश कस्यप के खिलाफ में खड़े कपिल सिब्बल वो किसी और मामले में इंगेज रह गए और मनीश कस्यप के लिए लड़ रहे सिद्दार दवे वो किसी और मामले में इंगेज रहे इस वज़ा से इस मामले की सुनवाई ही नहीं हो पाई तो अब मनिश कस्यप के जितने प्रसंसक हैं वो इंतजार करें अगली तारिख के सो मुआर को यानि सो मुआर को क्या होगा अब इस बात का नेड़ सो मुआर को ही पता चलेगा पर वो सो मुआर अगला सो मुआर है या उसके आगे वाला सो मुआर है ये हमें भी नहीं पता क्योंकि जज महोदे ने सिर्फ इतना ही कहा कि इनवीक मंडे ऐसे उन्होंने कहा कि इनवीक मंडे इस बात पर सुनवाई होगी तो वो तारीक अभी तय नहीं हो पाई है पर सो मु सोमवार को ही होगी असपश्ट रूप से अभी मैं इतना ही बता सकता हूं बाकी आप देख रहे ते पब्लिक प्लेटफॉर्म मेरा नाम कुमार अभिनो है देखने के लिए धन्यवाद